हेलो क्लास, तो अब हम अपने नेक्स्ट टॉपिक पर चलते हैं जो कि है प्रॉपर्टी ऑफ अ सॉल्यूशन। तो जो हमारा सॉल्यूशन होता है वो कैसा होता है, एक होमोजीनियस मिक्सचर होता है जिसके अंदर जो पार्टिकल्स ऑफ द सॉल्यूशन होते हैं वो काफ़ी स्मॉल होते हैं, एक नैनोमीटर के आस, डायमीटर के आसपास में होते हैं और इसलिए ये हमें जब हम डायरेक्टली देखते हैं तो हमें दिखाई नहीं देते, बिकॉज इनका जो साइज़ होता है वो काफ़ी ज़्यादा छोटा होता है। They do not scatter the beam of light, यानी कि ये जो लाइट है उसे स्कैटर नहीं करते, लाइट जो है वो सीधा निकल जाती है, यानी कि जो लाइट की बीम्स होती हैं वो कलर्स के अंदर डिस्ट्रीब्यूट या फिर फटती नहीं है, ठीक है। So that the path of the light is not visible in a solution, यानी कि जो पाथ ऑफ, जो हमारा लाइट का पाथ होता है वो हमें दिखाई नहीं देता सॉल्यूशन के अंदर, अगर हमारा होमोजीनियस मिक्सचर है तो। The solute particles can not be separated, जो आपके सॉल्यूट पार्टिकल्स होते हैं इन्हें सेपरेट नहीं किया जा सकता फिल्ट्रेशन प्रोसेस के द्वारा, यानी कि अगर हम जो है नमक को मिला दें पानी के अंदर तो क्या हम उसे अलग कर सकते हैं फिल्टर करके? नहीं कर सकते। Fine. The solution of the particle do not settle down, ये, अ, जो बॉटम होता है उसमें भी नहीं बैठते हैं जब हम इन्हें अनडिस्टर्ब छोड़ देते हैं, यानी कि इनके अंदर सेडिमेंटेशन भी नहीं होता। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा कंसंट्रेशन ऑफ अ सॉल्यूशन। तो जैसे कि हम एक्टिविटी 2.2 में ऑब्जर्व कर चुके हैं, जो ग्रुप ए है और बी है उन्होंने ऑब्टेन किया था डिफरेंट शेड्स ऑफ सॉल्यूशन, अलग-अलग कलर आए थे सॉल्यूशन के अंदर, किस वजह से? क्योंकि उनके अमाउंट जो थी वो डिफरेंट थी। So that we can understand the solution is a relative, relative proportion of the solute and solvent, यानी कि जो हमारा सॉल्यूशन बनेगा वो डिपेंड करेगा सॉल्यूट और सॉल्वेंट की कितनी प्रोपोर्शन में हमने मिलाया है, depending on the amount, depending upon the amount of solute present in a solution. ज़्यादातर ये डिपेंड करेगा कि हमारा कितने अमाउंट में सॉल्यूट प्रेजेंट है सॉल्यूशन के अंदर, और it can be called as dilute, concentrated और सैचुरेटेड। तो यहाँ पे तीन टर्म्स आई हैं काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट, तो हम जो है इसे तीन तरीके से बोल सकते हैं, या तो कहेंगे डाइल्यूट, या फिर कहेंगे कंसनट्रेटेड, और या फिर कहेंगे सैचुरेटेड। फाइन। तो डाइल्यूट कब होगा, कंसनट्रेटेड कब होगा और सैचुरेटेड कब होगा, अब इन्हें कंपैरेटिव टर्म्स में हम समझने की कोशिश करते हैं। तो एक्टिविटी 2.2 में the solution obtain by the group A is dilute, जो आपका, अ, जो ग्रुप ए है उसमें डाइल्यूट क्यों रहेगा, क्योंकि जो उसमें अमाउंट थी पानी की ज़्यादा थी और जो हमने प्रोडक्ट डाला था उसकी, जो यानी कि जो सॉल्यूट डाला था उसकी कम थी as compare to group B. Fine. Activity 2.3, approximately 50 M L of water in each of the separate beaker, दोनों अलग-अलग बीकर्स में हमने कर लिया है, अ, दो बीकर लिए हैं जिनमें 50-50 एम एल वाटर ले लिया है। इसके बाद हम ऐड करेंगे सॉल्ट को एक में सॉल्ट एंड शुगर कोई भी चीज़ ले सकते हैं, या फिर barium chloride in second beaker with the continuous stir, जिसे हम जो है स्टायर करते रहेंगे, घुमाते रहेंगे। When no more solute can be dissolve, जब उसमें सॉल्यूट जो है डिजॉल्व होना बंद हो जाएगा तो हम उसे हीट करेंगे बीकर को, जिसकी वजह से उसका जो टेम्परेचर है वो राइज करेगा। Start adding the solute again, और दोबारा से सॉल्यूट ऐड करना स्टार्ट कर देंगे। ठीक है, तो इसमें क्या बताया जा रहा है, is the amount of salt and sugar और barium chloride that can be dissolve in the water at a given temperature the same, यानी कि क्या जो आपका सॉल्ट का, शुगर का और बेरियम क्लोराइड जो हमने बीकरों के अंदर मिलाया है वो सेम अमाउंट में जो है मिलते हैं क्या? कहीं पे जो सॉल्ट है वो 50 ग्राम मिल रहा होगा, शुगर जो है वो 30 ग्राम ही मिल रहा होगा, या फिर बेरियम क्लोराइड हो सकता है 10 ग्राम ही मिल रहा हो, तो डिपेंड करता है वो। ठीक है, at a particular temperature. At any temperature a solution that that has dissolve as much solute, यानी कि एक पर्टिकुलर सेट टेम्परेचर के ऊपर, टेम्परेचर को हम फ्लक्चुएट नहीं कर रहे हैं, ऊपर नीचे नहीं कर रहे हैं, ठीक है, तो उसमें जब सॉल्यूशन के अंदर हमारा जितना सॉल्यूट ऐड हो सकता है, ठीक है, तो उसे हम बोलेंगे सैचुरेटेड सॉल्यूशन। जब हमारा क्या होगा, यहाँ से एक सेकेंड, तो जितना भी हमारा हम्म, जितना भी हमारा सैचुरेटेड सॉल्यूशन क्या कहलाएगा, अ, कि जब हमारा अमाउंट ऑफ सॉल्यूट केवल डिज़ोल्व होना बंद हो जाएगा सॉल्यूशन के अंदर, तो वो क्या कहलाएगा, saturated solution at a given temperature. Fine. In other word, दूसरे शब्दों में कहें तो when no more solute can be dissolve, यानी कि जब हमारा सॉल्यूट मिलना डिजॉल्व हो, डिजॉल्व होना बंद हो जाता है एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर, तो भी उसे हम क्या बोलते हैं, saturated solution. Fine. The amount of solute present in a saturated solution is called the temperature is called solubility, यानी कि एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर जब हम एक निश्चित अमाउंट में सॉल्यूट मिला पाते हैं सॉल्यूशन के अंदर, तो उसे बोलते हैं सॉल्युबिलिटी ऑफ अ सॉल्यूशन, कि इस सॉल्यूशन में कितनी ज़्यादा सॉल्युबिलिटी है सॉल्यूट को लेकर। फाइन, तो यहाँ पर ये आपकी सॉल्युबिलिटी की डेफिनेशन आ जाएगी। The amount of the solute present in a, present, the amount of solute present in a saturated solution at a given temperature. Fine. इसके बाद में क्या है, if the amount of solute contained in a solution, यानी कि आपका जो सॉल्यूट है वो कंटेन हो रहा है सॉल्यूशन के अंदर लेस देन सैचुरेटेड लेवल, यानी कि अभी सैचुरेटेड लेवल के अंदर नहीं पहुंचा है, तो उसे क्या बोलेंगे, अनसैचुरेटेड बोलेंगे। ठीक है, तो दोनों ही पूछे जा सकते हैं, क्या सैचुरेटेड होता है और कौन सा अनसैचुरेटेड होता है। फाइन। इसके बाद में क्या है, what would happen if we take a saturated solution at a certain temperature and cool it down. क्या होगा अगर हम पर्टिकुलर टेम्परेचर पर जो है सैचुरेटेड सॉल्यूशन लेते हैं और फिर उसे धीरे धीरे ठंडा करना स्टार्ट होते हैं। We can infer from the above activity, ऊपर वाली एक्टिविटी से हम जानते हैं कि जो हमारा सोलवेंट होता है वो डिफरेंट सॉल्युबिलिटीज़ के साथ में होता है सेम टेम्परेचर पर। और जब द कंसनट्रेशन, जो हमारा कंसनट्रेशन है सॉल्यूशन का मास या फिर वॉल्यूम में of a solute present in a given amount of solution, यानी कि जो हमारा कंसंट्रेशन सॉल्यूशन के अंदर में प्रेजेंट रहेगा या तो वो मास के अंदर रहेगा या फिर वॉल्यूम के अंदर रहेगा, सॉल्यूट का प्रेजेंट रहेगा वो किसके अंदर, सॉल्यूशन के अंदर, या तो मास में या फिर वॉल्यूम में। Fine. The way, the various ways to express the concentration, हमें कंसंट्रेशन के, अ, बताने के लिए सॉल्यूशन की हम अलग-अलग तरीके या फिर मेथड्स यूज़ करते हैं। अगर हम मास परसेंटेज बतानी है किसी भी सॉल्यूशन की कि कितना मास हमने इसके अंदर ऐड किया है, तो हम कैसे करेंगे, मास ऑफ सॉल्यूट की कितना हमने मास यानी कि कितना वेट का हमने सॉल्यूट मिला है, और टोटल मास ऑफ सॉल्यूशन की हमारा जो टोटल मास कितना आया है सॉल्यूशन का, और मल्टीप्लाई में कर देंगे हंड्रेड, या तो इससे हमारी परसेंटेज आ जाएगी। अगर वॉल्यूम में पूछा जाए तो हमने सॉल्यूट जो है उसका मास बताया है और अपॉन में जो वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन रहेगा तो इंटू हंड्रेड करके तो हमारा आ जाएगा मास बाय वॉल्यूम। फाइन। और लास्ट में वॉल्यूम बाय वॉल्यूम, तो वॉल्यूम बाय वॉल्यूम कैसा रहेगा, volume of solute upon volume of solution into hundred. इसका एक एग्जाम्पल है, जैसे कि हम देख सकते हैं एक सॉल्यूशन है हमारा फोर्टी ग्राम्स और जो हमारा वाटर है वो थ्री ट्वेंटी ग्राम्स, तो ये कैसा हो गया, मास बाय मास। तो हम देख लेंगे मास ऑफ सॉल्यूट कितना है फोर्टी और mass of solvent, mass of solvent कितना हो गया थ्री ट्वेंटी, तो हम दोनों को ऐड कर देंगे पहले तो हमारा टोटल आ जाएगा सॉल्यूशन का। और जब हम क्या निकालेंगे, मास परसेंटेज निकालेंगे, तो हम क्या करेंगे forty by three sixty into hundred, तो हमारा कितना आ जाएगा इलेवन पॉइंट वन। ठीक है, अब आप ऐसे ही जो है, अ, कुछ और एग्जांपल्स ले सकते हैं जिनके द्वारा आप जो हैं या तो आप मास बाय वॉल्यूम निकाल सकते हैं या फिर वॉल्यूम बाय वॉल्यूम निकाल सकते हैं। ठीक है, इनके प्रैक्टिस करके आप देख सकते हैं। फिर है नेक्स्ट हमारा सस्पेंशन, इसे हम करेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। ठीक है, तो तब तक हेल्दी रहिए और हैव अ गुड डे।